बिग बॉस सीजन 13 की सदस्य और साथी साथ टेलिविजन इंडस्ट्री में गोफी बहु के नाम से मशूर साथ निभाना साथ्या के सीजन 1 और सीजन 2 में दिखाई दे चुकी देबोलीना भटा चार्जी ने जैस्मिन बसीन के गुलावी गाल को लाल कर दिया है जी हाँ दोस्तों बिग बॉस सीजन 13 में नजर आ चुकी है देबोलीना भटा चार्जी और देबोलीना भटा चार्जी के साथ साथ रश्मी देसाई जो की उनकी बेस्ट फ्रेंड बन चुकी थी और साथी साथ रश्मी देसाई बिग बॉस सीजन 14 के घर में आती है विकास ग गुपता का हसला बढ़ाते वे दिखाई थी फैमिली विक तास्क में और साती साथ जास्मीन बसीन और एली गोनी को जम कर लतार लगाने लगी और कहने लगी कि आप लोग परसनल गजस निकाल रहे हो विकास गुपता से और साती साथ जबतस्ती आप लोग जो है वो लड़ा दूसरों की बुराई करके आगे बढ़ी थी और हम लोगों को सिखाएगी और ये स्रिटमेंट देखा रश्मी देशाई का उन्होंने यानि कि जास्मिन बसीन ने अपमान कर दिया और जास्मिन बसीन के इस बयान पर देबोलीना भटाचाजी का रियाक्शन सामने आया देबोलीना भटाचाजी ने ट्वीटर पर क्या लिखा है ट्वीटर पर थपड़ जड़ने की धमकी दी है सबसे पहले हम आपको बता देएं कि देबोलीना भटाचाजी ने अपनी बेस्ट फ्रेंड रश्मी देशाई का साथ देते वे उन्होंने कहा कि जान बुच कर रश् देबोलीना भटाचाजी अगर बेक बोलीना भटाचाजी उस वक्त भी होती तो सिदार शुकला को गाल पर एक जोटार तमाचा चड़ती देबोलिना भटाचार जी ने ये कहा है देबोलिना भटाचार जी ने साफ साफ कह दिया है कि अगर मैं घर में रहती तो जैस्मिन बसीन के गुलाबी गाल जो है पूरी तरह से लाल कर देती अब देबोलिना भटाचार जी ने ऐसा कहा है अब इस पर आप देखना होगा कि इस पर क्या प्रतिक्रिया निकल कर सामने आती है क्योंकि इस वक्त जो है जैस्मिन बसीन बेग बॉस सीजन 14 के घर से बाहर निकल चुकी है सीक्रेट रूमाला कोई भी ड्रामा नहीं होगा इस पर आप क्या कहना चाहते है प्लीज हमें अपने कमेंट के थूँ जरूर बताएं और साती साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को कमेंट करें लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों